राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 23 जुलाई का विचार। नामदार गोपाल कृष्ण गोखले। श्री गोपाल कृष्ण गोखले जी ने सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी के आधार स्तंभ के रूप में अपना जीवन लगाकर अपनी विपुल आय में से कुटुंब के जीवन धारण मात्र के लिए आवश्यक न्यूनतम मर्यादा निर्धारित कर शेष धन उक्त सोसाइटी के द्वारा राष्ट्रहित में समर्पित करने का जो उज्जवल उदाहरण उपस्थित किया है, क्या वह अनुकरणीय नहीं है? अंग्रेजों के राज्य के विरोध में जिन महानुभावों ने सर्वस्व का होम करने का निश्चय व्यवहृत किया, क्या अंग्रेज राज्य के जाते ही उस निश्चय का परित्याग उचित या विहित है? क्या त्याग की महिमा को त्याग कर भोग प्रवणता तथा निकृष्ट स्वार्थ का स्वीकार राष्ट्रहितकारी प्रगति का लक्षण है? यदि नहीं तो श्री गोपाल कृष्ण गोखले जैसे गुरु के शुचि त्यागमय राष्ट्रसेवी जीवन को आदर्श के रूप में समुपस्थित कर अपना जीवन सच्चे अर्थ में राष्ट्र समर्पित बनाने का अविरत प्रयत्न आवश्यक है। राष्ट्र को दास्य मुक्त करने के लक्ष्य के रूप में ब्रिटिश साम्राज्यांतर्गत स्वराज्य का ध्येय श्री गोपाल कृष्ण गोखले जी ने रखा था, जिसे नरम दल कहकर कुछ उपहास भी किया जाता था। उनके इस लक्ष्य को अमान्य कर पूर्ण स्वातंत्र का उद्घोष करने वालों और तत्प्राप्त्यर्थ उग्र आंदोलनों का आह्वान करने वाला गरम दल अधिक प्रभावी तथा लोकप्रिय बनकर द्रुत गति से संपूर्ण राजनैतिक क्षेत्र पर प्रभुत्व स्थापित करने में सफल हुआ। गरम दल के इन आंदोलनों का स्वरूप देशव्यापी बनाने का श्रेय महात्मा गांधी जी को है। उन आंदोलनों की परिणति देश की अंतर्गत परिस्थिति तथा जागतिक परिस्थिति जो द्वितीय महायुद्ध के उपरांत उत्पन्न हुई थी, के प्रभाव स्वरूप भारत से अंग्रेजी राज्य के अस्त होने में हुई।
किंतु तब विचारों में इतना परिवर्तन हो चुका था कि जिन महानुभावों ने संपूर्ण स्वराज्य की घोषणा की थी, उन्होंने ही साम्राज्यांतर्गत स्वराज्य के ही एक रूप को स्वीकार किया। इतना ही नहीं, इस प्रकार ब्रिटिश राष्ट्रकुल के घटक राष्ट्र के नाते गौणता प्राप्त होती है ऐसा कहने वालों के मतों की अवहेलना कर ब्रिटिश राष्ट्रकुल के घटक के रूप में रहना ही लाभदायी एवं सुरक्षाप्रद होने का दावा कर इस व्यवस्था का समर्थन भी उन्हीं महानुभावों ने किया। यह श्री गोपाल कृष्ण गोखले जी के मत का समर्थन ही है। आज जब नेतृत्व सामान्य श्रेणी के सामान्य बुद्धि, न्यूनतम विशुद्धता एवं अल्प त्यागमय के लोग त्याग भाव के लोगों के हाथों में आया है, तब श्री गोपाल कृष्ण गोखले की असामान्य प्रतिभा, ज्ञान, उद्योगशीलता, अध्यवसाय, विशुद्ध चारित्र्य एवं स्वेच्छा से अंगीकृत दारिद्र्य रूप त्याग का नम्रतापूर्वक अभिनंदन कर उनके पदचिन्हों पर चलने के लिए सब देशवासी कृत संकल्प हो, यह नितांत आवश्यक है। परम मंगल श्री परमेश्वर के चरणों में मेरी यही प्रार्थना है कि श्री गोपाल कृष्ण गोखले जी की स्मृति चिरंतन रहे और हम सबको उससे मार्गदर्शन प्राप्त होता रहे। साथ ही हम सब देशवासियों को उनके भव्य उदात्त चरित्र का अनुसरण कर सुयोग्य राष्ट्रभक्त बनने की प्रेरणा तथा शक्ति प्राप्त हो। इतिशम। जिसने मरना सीख लिया है, जीने का अधिकार उसी को। जिसने मरना सीख लिया है, जीने का अधिकार उसी को। जो कांटों के पथ पर आया, जो कांटों के पथ पर आया, फूलों का उपहार उसी को, फूलों का उपहार उसी को। भारत माता की जय। वंदे मातरम।